स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी ट्वेंटी थर्ड वीडियो Vocab की स्टार्ट करते हैं और इससे पहले जो मैं आपको ट्वेंटी टू वीडियोस करवा चुका हूँ वो एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है वोकेबलरी के नाम से। तो अगर आपने ये वाली वीडियोस नहीं देखी है तो आप जाकर वहां पर देख सकते हैं। और हम अपनी Vocab कैसे याद कर रहे हैं, विद की के साथ या फिर कहूँ विद Trick के साथ, ताकि हमें ये Vocab जो है वो याद रहने में आसानी हो। ओके, बिना टाइम गवाए आज का हम अपना पहला वर्ड देख लेते हैं। जो पहला वर्ड है वह है ऑल्टरकेशन। ऑल्टरकेशन, ऑल्टरकेशन, ऑल्टरकेशन। ओके, इसका क्या मतलब होता है? झगड़ा। और ऑल्टर, इसको हम याद करेंगे अल्टर से ही। अल्टर क्या होता है कि अल्टर जो आप लेडीज जो हैं वो जाती हैं अल्टर करवाने अपने सूट के लिए, या फिर जेंट्स भी जाते हैं अल्टर के लिए, तो ये ऐसे इसको हम समझेंगे। तो अल्टर करने वाले, अल्टर करने वाले, देखो किसी को मैं ये कह नहीं रहा हूं कि वो झगड़ा करते हैं, बस ये याद करने के पर्पस पे। अल्टर करने वाले, अल्टर करने वाले लोग, अल्टर करने वाले लोग बहुत बहुत झगड़ा, बहुत झगड़ा करते हैं, बहुत झगड़ा करते हैं। क्लियर यहाँ पे? तो यहाँ पे अल्टर, यहाँ पे इसकी की भी आ गई और झगड़ा यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? तो ये था हमारा फर्स्ट वर्ड ऑल्टरकेशन। इसका मतलब होता है झगड़ा और हमने इसको याद किया अल्टर। अल्टर मतलब कि जो आ, सिलाई वाले वो काम करते हैं, अल्टर थोड़ी वो चेंजेस कर देना आ, आपकी फिटिंग में, अगर आपको टाइट आ रहा है थोड़ा उसका लूज कर देना, या लूज आ रहा है तो मतलब उसको थोड़ा टाइट कर देना, ये वाली चीजें। ओके, सेकंड वर्ड पे आते हैं। सेकंड जो वर्ड है वो है नेटल। नेटल इसका मतलब होता है तंग करना, तंग करना। और इस वर्ड को हम याद करेंगे नेटल। नेटल का मतलब होता है, देखो इसी को, इसी से हम करने वाले हैं, नेटल, नेटल, टे, ने, ने का मतलब नहीं, और टल, टलने का मतलब क्या होता है ना, टालना होता है किसी को। हाँ, कभी आज मत आ, कल आ जाइयो, आप उसको टालते रह रहे हो, एक दो दिन से टाल रहे हो, लेकिन भाई वो टलने वाला इंसान नहीं है, ठीक है। तो इसी से हम याद करने वाले हैं। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। एग्जाम्पल में क्या समझेंगे, न टलने वाले, न टलने वाले, न टलने वाले लोग बहुत तंग करते हैं, बहुत तंग करते हैं। तंग कैसे भैया? आपने किसी से पहले पैसे लिए और आप कह रहे हो कि आजा कल ले, मतलब कि कल आइयो यार, कल मैं आप तुझे पैसे दे दूंगा, लेकिन आप उसको टाले जा रहे हो, बट वो टलने वाला ही नहीं है। आपने उसको कहा कल आइयो, वो तो आज का आज फिर से आ गया, वो टलने वालों में से नहीं है, वो तंग करेगा आपको। तो नए टलने वाले लोग बहुत तंग करते हैं। तो तंग करना यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया और ये की भी आ गया, नेटल। नेटल का मतलब होता है तंग करना। ओके, सेकंड वर्ड के बाद हमारे थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड जो वर्ड है वो है रैटल। यह है रैटल। रैटल का मतलब होता है आवाज करना। ओके, एग्जाम इसको हम करेंगे, याद कैसे करेंगे? रैट से। रैटल को हम याद करेंगे रैट से। रैट का मतलब क्या? ओ यार पूरा लिख दिया मैंने, रैट से। रैट का मतलब क्या होता है? चूहा। ओके, चूहा करता क्या है? आपने, आपको पता हो कि भैया शाम के टाइम में या रात के टाइम में चूहा कुतर कुतर छोटी छोटी आवाज, थोड़ी थोड़ी आवाज करता रहता है, या दो दिन के टाइम में भी करता रहता है, मतलब उसकी आवाज आती रहती है। तो रैट से ही हम इसको याद करने वाले हैं। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। अनाज के, अनाज के, यहाँ पे नहीं आना था, अनाज के गोदाम में, अनाज के गोदाम में रैट बहुत आवाज, बहुत आवाज करते हैं, बहुत आवाज करते हैं। ओके, यहाँ पर आ गया रेट, यहाँ पर इसके की भी आ गई और आवाज करना यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। क्लियर हुआ? तो रेटल, रेटल का मतलब होता है आवाज करना। हमने, हमने इसको कैसे किया? रेट से, यानी चूहे से। ओके, थर्ड वर्ड के बाद हम हमारा जो फोर्थ वर्ड है जेपर्डी, जेपर्डी। ओके, जियो मत बोल देना इसको, कहीं वो जियो रिलायंस जियो वाले के आप बात उस वो उससे मत करना, जेपर्डी है। इसका मतलब होता है संकट, इसका मतलब होता है संकट। ओके, अब हम इसको याद कैसे करेंगे जेपर्डी को? जेपर्डी को हम याद करेंगे जीवों पर, जीवों पर दया, जीवों पर दया, कहीं ना कहीं जियो, जीवों, जीवों पर दया, इसका मीनिंग कहीं ना कहीं हम ऐसे निकालेंगे। ओके, जियोपर्डी को आप देखो तो जियो पर दया, ओके, संकट, ओके, इसका मतलब होता है संकट। अब इसको एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं जीवों पर दया को, इसको की को यूज करते हैं। यहां पर एग्जाम्पल में आते हो, जीवों पर, जीवों पर दया करो, जीवों पर दया करो, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि वो संकट में है, क्योंकि वो संकट में है। क्लियर? क्योंकि आज की डेट में देखो तो बहुत ज़्यादा दोपहर, मतलब कि गर्मी के टाइम में क्या हो रहा है, जो उनके पास पानी नहीं है तो पक्षियों के लिए जो होता है ना पानी रख देते हैं, क्योंकि वो उनको प्यास लगती है तो वो अपनी, कई लोग छतों के ऊपर पानी डाल कर रखते हैं, कोई बाहर जानवरों के लिए पानी रखते हैं, तो वो काफ़ी सारी मदद कर रहे हैं। तो ऐसे ही समझो जीवों पर दया करो, जीवों पर दया करो क्योंकि वो संकट में है। क्लियर? यहाँ पे तो संकट यहाँ पर इसका आ गया जेपर्डी। ओके, इस वीडियो का लास्ट वर्ड हम देख लेते हैं। जो लास्ट वर्ड है इनकारनेट, इनकारनेट, इनकारनेट। ओके, इसका मतलब क्या, इसका मतलब होता है अवतार। ओके, इसको करेंगे कैसे याद इनकारनेट को? इनकारनेट को याद करेंगे इनकार से, इनकार से, क्योंकि इसमें इनकार आ रहा है, इनकार मना करना। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। दुष्टों ने या राक्षसों ने, दुष्टों ने इनकार कर दिया, इनकार करने पर, दुष्टों के इनकार करने पर, दुष्टों के, ये करो यार, दुष्टों के इनकार करने पर भी, इनकार करने पर भी अवतार धरती पर आए, अवतार धरती पर आए। क्लियर? तो दुष्टों के क्लियर मतलब कि इनकार करने से क्या होगा, अवतार तो आएंगे। ओके, यहां पर हो गया आपका इनकार, इसकी की आ गई और अवतार यहां पर इसका मीनिंग भी आ गया। ये था आपके सामने इनकारनेट। एक बार जल्दी से इन पांचों वर्ड को रिवाइज कर लेते हैं। पहला था अल्टरकेशन। अल्टरकेशन का मतलब होता है झगड़ा, और हमने इसको कैसे याद किया, अल्टर। अल्टर क्या होता है कि जो आ, सिलाई बुनाई करने वाले जो थोड़ा बहुत चेंजेस कर देते हैं, इसका मतलब आता है। तो अल्टर करने वाले लोग क्या करते हैं, बहुत झगड़ा करते हैं। नेटल, नेटल का मतलब क्या होता है, तंग कर देना। अरे यार क्या हो रहा है, नेटल का मतलब होता है तंग कर देना। नेटल को हमने याद किया नेटल, और नेटलने वाले लोग क्या होते हैं, बहुत तंग करते हैं भैया।
रेटल, रेटल का मतलब होता है आवाज, और रेटल को हमने याद किया रेट से। रेट का मतलब क्या, इसका एग्जाम्पल के थ्रू हमने क्या समझा, अनाज के गोदाम में रेट बहुत आवाज करते हैं। इसके बाद जो फोर्थ वर्ड हमने किया जेपर्डी, जेपर्डी का मतलब होता है संकट, और हमने इसको एग्जाम्पल उसके की क्या की उसकी इसकी जीवों पर दया, जीवों पर दया करो क्योंकि वो बहुत संकट में है। ओके, जो लास्ट वर्ड हमने देखा इस वीडियो का इनकारनेट, इनकारनेट का मतलब होता है अवतार। एग्जाम्पल के थ्रू हमने इसको कैसे समझा, इसको हमने किया है इनकार से, दुष्टों के इनकार करने पर भी अवतार धरती पर आए। I hope so आप लोगों को ये पांचों वर्ड अच्छे से याद हो गए होंगे। याद हो गए हैं तो इस वीडियो को क्या करेंगे, लाइक करेंगे, चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, और दोनों ही काम आप एक साथ कर सकते हो। इन दोनों के लिए, चैनल और वीडियो के लिए वो क्या, वो शेयर कर सकते हो दोनों को ही, चैनल को भी और इस वीडियो को भी। क्लियर? ओके, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो आपको कहाँ पर जाना होगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक दिया होगा, किसका, टेलीग्राम का, साथ ही साथ किसका, एफबी का, तो वहां पर आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों ही चीज़ों पर आप लोगों को आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे मटेरियल वहां पर प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video.